Hello friends, this is Amit Gaurav और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि swing trading में हम लोग शॉर्ट टर्म के लिए निवेश करते हैं, जिसमें हमारा टारगेट एंड स्टॉप लॉस पहले से डिफाइन रहता है और जिसमें हम लोग 10, 15, 20 परसेंट के रिटर्न के लिए काम करते हैं। और जैसे ही हमारा टारगेट या स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, उस पर्टिकुलर स्टॉक से हम बाहर हो जाते हैं, जिससे क्या होता है, हमारा कैपिटल फ्री हो जाता है और हम दूसरे स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए रेडी रहते हैं। तो इसी इसी तरीके से हम अपना कैपिटल को रोटेट करते रहते हैं और और swing trading की स्ट्रेटजी से हम थोड़ा थोड़ा रिटर्न बनाते रहते हैं। तो दोस्तों, आज इसी स्ट्रेटजी को ध्यान में रखते हुए मैंने चार स्टॉक सेलेक्ट किए हैं और जिसमें से कुछ बाइंग के स्टॉक हैं और कुछ सेल के स्टॉक हैं। तो इनको किस लेवल के ऊपर बाई करना चाहिए और किस लेवल के ऊपर हमें सेल करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारे अगर चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। The way of growth के नाम से हमारा चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पे मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है। तो जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर मैं जितनी भी मेरी सजेशन रहती हैं, जितनी मेरी रिसर्च रहती है स्टॉक के बारे में, वो मैं टेलीग्राम ग्रुप पे पोस्ट करता हूँ। और व्हाट्सएप ग्रुप में कई सारे लोग जुड़े हुए हैं। अगर आपको कोई कोई क्वेरी है या आप डिस्कशन करना चाहते हैं, किसी स्टॉक के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ पे आप कोई भी क्वेरी पोस्ट कर सकते हैं, उसका हम जवाब देने की पूरी कोशिश करते हैं और हम देते भी हैं। तो ये देखिए आप, हमारा ये टेलीग्राम चैनल है और ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है। यहाँ पे कई सारे लोग अपने क्वेश्चन पोस्ट करते हैं, उसका हम जवाब भी देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको स्टॉक बता देता हूँ कि वो चार स्टॉक कौन-कौन से हैं जिसके बारे में हम आज आपको बताएंगे। दोस्तों, पहला स्टॉक है I F B industry limited और दूसरा स्टॉक है नारायणा हरदयाल लिमिटेड एंड तीसरा स्टॉक है I T C limited और चौथा स्टॉक है बैंक ऑफ बड़ौदा। तो इसमें से कुछ बाइंग के हैं, कुछ सेलिंग के हैं। तो आइए देखते हैं कि किस लेवल के ऊपर बाइंग बनती है और किस लेवल के ऊपर, किस लेवल के निकलने के बाद में हमें उसमें सेल करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, पहला स्टॉक है I F B industries limited. इसको इसमें हम जहाँ तक मेरी रिसर्च मैंने की है, इस पर 710 के ऊपर अगर प्राइस निकलता है तो इसमें एक अच्छी मूवमेंट हमें दिखाई देने दिखाई देने को मिलेगी और उसमें लगभग 790 तक के टारगेट हैं। लगभग 10% के ऊपर हमें टारगेट, पहला टारगेट 10% का है, जिसमें 790 का लेवल हमें अचीव हो, हो, हो मतलब हो सकता है आने वाले समय में। और अगर वो लेवल उसने क्रॉस कर दिया तो उसके बाद में आप 1000 तक तक का टारगेट आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इस पर हमारा मीडियम टर्म का व्यू है, क्योंकि स्टॉक अच्छा है और इसमें ब्रेकआउट आ चुका है, तो 1000 तक के लेवल हमें दिखाई दे सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा हमें टाइम लगेगा। ये स्टॉक मैंने I F B industries 400 के ऊपर भी आपको सजेस्ट किया था। यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, देखिए ये मई में मैंने ये I B I F B industry चार सौ के ऊपर हमने सजेस्ट किया था, जिसमें लगभग हमारे 430 का छोटा सा टारगेट था। आ, लेकिन मैंने ये भी कहा था कि अगर आप इसमें होल्ड करेंगे मीडियम टर्म के लिए तो लगभग आपको 500 तक के लेवल भी दिखाई देंगे। तो हमें में हमें इसमें अब 700 का लेवल 500 का लेवल अचीव हो चुका है और भी स्टॉक 700 के आसपास ट्रेड कर रहा है। लेकिन अब फिर से इसमें ब्रेकआउट आया है तो मैंने इसको फिर से आपको ये स्टॉक दिया है, ठीक है। उसके बाद में हम देखेंगे दूसरा स्टॉक है, इसमें हमें सेल की पोजीशन बनानी है। अगर ये प्राइस 335 का नारायणा हृदयालय लिमिटेड है और 335 का अगर ये प्राइस तोड़ता है नीचे के नीचे की तरफ तो इसमें हमें 310 के टारगेट हमें मिल सकते हैं। ये सेल का हमारी पोजीशन है, लेकिन नारायणा हृदयालय लिमिटेड ये फ्यूचर में लिस्टेड नहीं है, फ्यूचर में कामकाज नहीं इसमें होता है, तो हम इसमें इंट्राडे में काम कर सकते हैं। इंट्राडे थोड़ा रिस्की होता है, तो आप बहुत ही उतनी क्वांटिटी ट्रेड कीजिए जितना आप लॉस लॉस बियर कर सकते हैं। कितना लॉस बियर करना है, कितनी क्वांटिटी बाई करनी है, एक इंटरडे के ऊपर भी मैंने video बनाई है, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आईटीसी, आईटीसी फ्यूचर में लिस्टेड है, फ्यूचर में कामकाज इसमें होता है, तो आप इसमें सेल कर सकते हैं एक सौ पैंसठ के नीचे। देखिए दोस्तों, ये प्राइस सारे मैंने कैश लेवल के प्राइस लिए हैं, फ्यूचर में प्राइस थोड़ा ऊपर या नीचे हो सकता है, तो आप अकॉर्डिंगली उसको मैनेज कर लेना। आईटीसी में एक सौ पैंसठ के ऊपर कैश में अगर नीचे प्राइस जाता है तो आपको इसमें सेल करना है, और कैश में ही 169 का आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना है। टारगेट 160 और एक सौ अट्ठावन के टारगेट रहेंगे। फ्यूचर का स्टॉक है, बत्तीस सौ का लॉट साइज है, तो मैंने टारगेट एंड स्टॉप लॉस बहुत छोटे-छोटे दिए हैं ताकि जल्दी वो अचीव हो जाएं और हम लगभग पंद्रह बीस हज़ार का जो भी प्रॉफिट बनता है उसको लेके हम बाहर हो जाएं। तो अगर पैंसठ के नीचे सेल हुआ है तो लगभग पाँच पॉइंट का हमें टारगेट मिल जाएगा, तो पाँच या पंद्रह लगभग से पंद्रह हज़ार तक इसमें बन सकता है। लेकिन उसके हिसाब से अगर स्टॉप लॉस देखिए, स्टॉप लॉस भी चार पॉइंट का स्टॉप लॉस है, तो चार तिया बारह, लगभग बारह बारह हज़ार का रिस्क भी है। तो दोनों चीज़ों को अपने रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से आप इसमें कर सकते हैं। अगर आप फ्यूचर में आपको ज़्यादा लग रहा है लॉट साइज, तो आप इसमें इंट्राडे में भी बहुत छोटी क्वांटिटी से ट्रेड कर सकते हैं, इसको समझने के लिए। उसके बाद में बैंक ऑफ बड़ौदा देखेंगे, इसमें सेल बनता है 40 के नीचे, स्टॉप लॉस आपको 42 का रखना है, 37 और 36 का टारगेट हमें मिल सकता है। इसमें भी मैंने कह दिया है कि कैश का प्राइस है, आप फ्यूचर में सेल कर सकते हैं अकॉर्डिंगली। आप उसमें प्राइस जो है थोड़ा प्रीमियम या डिस्काउंट पे फ्यूचर में ट्रेड होता है, तो उसको आप देख लीजिएगा, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अगर मैं प्राइस पे फोकस करूँगा तो रिसर्च करने में जो टाइम हमें ज़्यादा चाहिए वो हम नहीं, इतना आपको मैनेज करना पड़ेगा। आप दोनों दोनों स्टॉक यानी कैश का भी और फ्यूचर का दोनों आप एक साथ अपनी वॉच लिस्ट में लगा लीजिए, और जैसे ही आप कैश का प्राइस मॉनिटर कीजिए, जैसे ही कैश प्राइस में ब्रेकआउट होता है वैसे ही आप फ्यूचर में अकॉर्डिंगली, जैसे कि पचास पैसे या एक रुपये का डिस्काउंट हो तो वहाँ उसी हिसाब से आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। तो इसमें आप देखेंगे तो बैंक ऑफ बड़ौदा में बयासी सौ का लॉट साइज है, तो इसके हिसाब से आप अकॉर्डिंगली जितना रिस्क है, देखिए इसमें दो रुपये का स्टॉप लॉस है, लगभग तीन रुपये का टारगेट थे है, तो आठ आठ तीन चौबीस, लगभग चौबीस हज़ार का इसमें प्रॉफिट हो सकता है, और आठ दूनी सोलह, सोलह हज़ार का इसमें लॉस भी हो सकता है। तो उसके हिसाब से अपनी पोजीशन लीजिएगा।
तो दोस्तों ये चार स्टॉक हैं, इनको अपनी वॉच लिस्ट में लगाइए और कल की डेट में हम देखते हैं इसमें हमारे टारगेट कितने आते हैं और कितने इसमें हमारे स्टॉप लॉस हिट होते हैं। कल हम लोग इसको देखते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। ये चार स्टॉक हैं, अपनी वॉच लिस्ट में लगाइए, इनको मॉनिटर कीजिए और छोटी छोटी क्वान्टिटी में आप ट्रेड कर सकते हैं ताकि आपको समझ में आए और कैसे पैसा बनता है मार्केट में, वो आप अच्छी तरीके से सीख सकें। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नई video में एक नई रिसर्च के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए और थैंक यू वेरी मच.